जय हिंद दोस्तों, मैं मुकेश कुमार नोटबुक स्टडी में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, आज के इस video में हम लोग 66 bpsc pre, जी हाँ, जिसका एग्जाम 27 दिसंबर 2020 को हुआ था pt का, तो उसी का मैं cut off लेके आया हूँ। या एक रिवाइज cut off होगा क्योंकि Bpsc जो है इसका आंसर की अभी दो दिन पहले जारी कर दिए हैं। तो आयो, मुझे उम्मीद है कि आप लोग, अ, सब आंसर की से अपना आंसर मिला लिए होंगे और लग रहा होगा कि cut off कितना जाए, जाएगा। तो मैंने काफ़ी एनालिसिस करने के बाद इसको बनाया है cut off को, क्योंकि ये जो cut off है थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड जाने वाला है इस बा-, इस बार के जो Bpsc का जो एग्ज़ाम हुआ है 66 का, तो इसका cut off थोड़ा सा ट्रेंड से अलग जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, पहले मैं आप लोगों को cut off दिखा देता हूँ, और तो आप लोग मेरे साथ video पे बने रहिएगा। मैं बताऊंगा कि किस एनालिसिस के बेसिस पे यह cut off जो है इस बार हाई जाने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग cut off को देख लेते हैं, फिर एनालिसिस करेंगे ये जो पॉइंट लिखा हुआ है उस आधार पे। तो चलिए फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड हम लोग यहाँ cut off को देखते हैं। तो यूआर कैटेगरी में आपका मेल का cut off 103 से 105, जिनका 103 से लेके 105 क्वेश्चन सही है तो वे मेंस की तैयारी आराम से कर सकते हैं। फीमेल में सेम चीज़ आपका 96 से 98 के बीच में जिनका क्वेश्चन सही है, आंसर सही है, तो ईडब्ल्यूएस में जो जाएगा cut off वह 99 से 101 के बीच में आपका मेल का रहेगा तथा फीमेल का जो cut off जा रहा है वह 93 से 95 के बीच में cut off रहेगा। बात कर ले अगर हम लोग बीसी की, तो बीसी का जो cut off रहेगा वह 101 से लेके 103, जी हाँ 101 से 103 तथा बीसी फीमेल का आपका 95 से 97 के बीच में cut off रहेगा। ईबीएस <clears throat> आपका इसका मेल का cut off 98 से 100 के बीच में रहेगा, जबकि ईबीएस फीमेल का 92 से 94 के बीच में cut off रहेगा। एससी की अगर हम लोग बात कर लें तो एससी का जो cut off जा रहा है इस बार 94 से 96 के बीच में cut off रहेगा तथा फीमेल का एससी कैटेगरी के फीमेल का 86 से 88 के बीच में cut off रहेगा। एसटी, बिहार में जनरली एसटी का जो cut off होता है वह एससी से थोड़ा सा हाई रहता है, तो एसटी का cut off 95 से 97 के बीच में रहेगा तथा एसटी फीमेल का 88 से 90 के बीच में cut off रहने का अनुमान है। और अगर बात कर ले फ्रीडम फाइटर का, तो इसका cut off 94 से 96। आई होप आप लोग cut off मिला लिए होंगे। आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आप लोगों का कितना क्वेश्चन सही हो रहा है अकॉर्डिंग टू Bpsc answer key के अनुसार। अब हम लोग उस फैक्टर को देखेंगे जिस बेसिस पे मैं बता रहा हूं कि यह cut off हाई जाएगा, क्यों हाई जाएगा, आइए इसको हम लोग समझ। तो सबसे पहला जो है कि क्वेश्चन लीक। जी हाँ फ्रेंड, क्योंकि आप लोग जैसा देख रहे हैं कि औरंगाबाद सेंटर एक सेंटर था जहां क्वेश्चन लीक की अफवाह फैली थी और छात्रों द्वारा काफ़ी हंगामा मचाया गया था वहां। इस पर मैं एक video भी लेके आया था और उसी आधार पर आयोग लगता है जांच किए होंगे, तो कुछ इसमें त्रुटियां तो ज़रूर पाई गई है, तभी जाके इस औरंगाबाद वाले जो एग्ज़ाम सेंटर है उसका फिर से री एग्ज़ाम लिया जा रहा है pt का। तो क्वेश्चन लीक की अफवाह है, तो कितनी इसमें सही है इसकी बात। अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो आयोग उसका आपका एग्ज़ाम नहीं लेते हैं, लेकिन फिर भी उसको देखते हुए cut off जो है थोड़ा सा हाई जाएगा, क्योंकि कुछ तो इसमें सच्चाई है। बात कर ले अगर लेवल की कि इस बार का pt का जो एग्ज़ाम हुआ है Bpsc का, उसका लेवल कैसा था, तो जहाँ तक मैं एक एक क्वेश्चन पे पर्टिकुलर एनालिसिस किया हूँ तो यह क्वेश्चन जो है वह इजी टू लेवल जो है इजी टू आपका मॉडरेट है, ठीक है, इजी टू मॉडरेट है, आपका मॉडरेट टू हाई नहीं है। हाँ, करंट और साइंस के क्वेश्चन थोड़े से टफ थे, बाकी हिस्ट्री के क्वेश्चन सबसे इजी आए थे। तो लेवल जो है आपका इजी टू मॉडरेट था। दूसरा बात है बिहार एसआई और ईएसआई का अभी हाल ही में कुछ दिन पहले रिजल्ट आया और आप लोग देखे होंगे बिहार एसआई मेंस का और ईएसआई इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर का pt का, और दोनों का cut off जो है ना काफ़ी हाई गया है। बिहार एसआई का लगभग 75.8 गया है और ईएसआई इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर का 80 गया है, जबकि इसमें जो है आपका फ्रेंड नेगेटिव मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग है तब जाके इतना हाई cut off गया है। और वैसे स्टूडेंट है ये जो कि आपके बिहार एसआई मेंस जो दे रहे हैं वे Bpsc का भी तैयारी कर रहे हैं, pt का भी तैयारी कर रहे हैं, Bpsc pt जरूर दिए हैं। तो इस आधार पर हम लोग कह सकते हैं काफ़ी एनालिसिस करने के बाद कि cut off जो है आपका जो है 70% जो होता है आपका 150 का अगर 70% के देखें तो 105 हो रहा है। तो इस आधार पर हम लोग कह सकते हैं कि थोड़ा सा पिछले बार के ट्रेंड से इस पर cut off श्योर हाई जाने वाला है, क्योंकि दोनों का cut off जो है आपका बिहार दरोगा का और इन्फोर्समेंट का हाई गया है। नेक्स्ट है फ्रेंड जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि cut off हाई क्यों जाएगा, तो मैंने काफ़ी एनालिसिस करने के बाद देखा है कि 42 क्वेश्चन यानी 42 क्वेश्चन ऐसे हैं जो सिर्फ cut off को निर्धारण करेंगे। जी हाँ, cut off को निर्धारण करेंगे 42 क्वेश्चन और 5 या 4 मैथ के क्वेश्चन है, तो 47 क्वेश्चन टोटल जो है cut off को निर्धारण करेंगे। कौन कौन से वे क्वेश्चन है मैं एक झलक आपको तुरंत बता दे रहा हूँ। जैसे क्वेश्चन है कि 29 कार्यों की सूची किसमें दी गई है, तो ये हो गया। दूसरा है बिहार सरकार का आपका वित्तीय प्रबंधन प्रणाली वाला है। तीसरा है बिहार का जो मक्का और गेहूं वाला जो आंसर था वो है। फिर सतत जीविकोपार्जन योजना है, उसके बाद लेह लद्दाख वाला है, उसके बाद आपका बिहार से 3-4 क्वेश्चन है, जनजातीय वाला है, उसके बाद आपका इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित है आपका सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर वाला, और मैथ्स के 5 क्वेश्चन है। फिर जाके आपका सरफरोशी की तमन्ना वाला क्वेश्चन है, उसके बाद साइंस के आपका पारा वाला क्वेश्चन है। <clears throat> ऐसे बहुत क्वेश्चन है, 42 क्वेश्चन साइंस के आपका 2 एन सी वाला है। फिर आ, अगर आप बात कर लें तो फैराडे स्थिरांक का क्वेश्चन है, ग्लूकोज का एथिल अल्कोहल वाला जाइमेज जिसका आंसर है उसका क्वेश्चन है, घोल पीएच मान का है, फिर ब्रिक्स में प्रहलाद सिंह पटेल गए थे। तो ये को सब क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट और ये ही आपके डिसाइड करने वाले हैं। उसके बाद ऑपरेशन मागा जो था उसमें आपका डोनाल्ड ट्रंप का पुनर्निर्वाचन से संबंधित था, इजराइल से शांति समझौता करना, फिर आपका लंदन मैराथन में कौन से थे, मैक्सिमम लोग इसको किपचोग मारे हैं, लेकिन आपका सूरा की टाटा इसका आंसर होगा। और लघु चित्र में आपका अरुणाचल प्रदेश है। इसके साथ साथ आप अगर देख ले रघुवंश प्रसाद सिंह और आपका रामविलास पासवान से संबंधित जो दो क्वेश्चन थे ये भी काफ़ी टफ क्वेश्चन में करंट के थे। त्रिरत्न में बौद्ध और जैन में काफ़ी कंफ्यूज था। तो इस तरह के क्वेश्चन के साथ साथ मूल चित्रकारी का जो आपका चित्रणशाला था, बिहार से संबंधित उद्योग मैंने बता दिया, और अटल अटल वाला जो था अटल टनल, पूर्वी और पश्चिमी पंज, पीर पंजाल, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन था। तो ऐसे मिला के और मैथ के चार क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन मिला के तो ये सैंतालीस क्वेश्चन ही जनरली होते क्या स्टूडेंट पचासी नब्बे तक तो सब स्टूडेंट बना के आते हैं और उसके बाद सोचते हैं कि नहीं चलो मेरा CUT OFF के रेंज में आ रहा हो सकता है, मैं चाहूँगा कि CUT OFF कम जाए, सब स्टूडेंट इसमें पास कर जाए, लेकिन फैक्ट यही है कि CUT OFF इस बार का हाई जाएगा। तीसरा कारण है आपका, फोर्थ कारण है इसका लॉकडाउन। जी हाँ, लॉकडाउन के साथ साथ आपको काफ़ी समय मिला है घर में बैठ के पढ़ने का, और स्टूडेंट जो काफ़ी समय से पढ़ रहे हैं तो उन लोगों का सारा काम काज अपना छोड़ के सिर्फ पढ़े हैं लॉकडाउन के पीरियड में। और सेल्फ स्टडी, सेल्फ स्टडी करने से सब यूट्यूब से, बुक से, क्योंकि इंस्टीट्यूशन सब बंद था, तो सेल्फ स्टडी के कारण यहाँ CUT OFF आप देख लीजिए मेंस का भी हाई गया है और ईएसआई का भी गया है। नेक्स्ट है सेलेक्टेड कैंडिडेट गिवन एग्जाम। इस बार का जो एग्जाम हुआ है ना, तो ये सेंटर बहुत काफ़ी दूर दूर था, तो इस बार जो एग्जाम में जो स्टूडेंट अपीयर हुए हैं 40% स्टूडेंट अपीयर नहीं हुए थे। तो सिलेक्टेड कैंडिडेट जो पढ़ने वाले एकदम स्टूडेंट थे ऐसे ही छट जाते हैं। पहले के स्टूडेंट क्या होता है कि 30% स्टूडेंट ऐसे ही छट जाते हैं कोई भी एग्जाम में, लेकिन इस बार सेलेक्टेड कैंडिडेट ही गए हैं एग्जाम देने के लिए। एकदम जो 40% जो छट गए हैं तो समझ लीजिए उनका तैयारी उतना अच्छा से नहीं होगा। हो सकता है कुछ स्टूडेंट की तैयारी हो और किसी कारणवश नहीं गए, लेकिन मैक्सिमम वैसे स्टूडेंट नहीं गए। तो सिलेक्टेड कैंडिडेट गए हैं जिनके चलते जो पढ़ने वाले हैं, अब जिनका एकदम तैयारी रहेगा वो किसी भी तरह अपना एग्जाम सेंटर में जरूर पहुँचेंगे। तो सिलेक्टेड कैंडिडेट एग्जाम देने गए हैं जिनके चलते, तो ये जो आपका फैक्टर है, पाँच फैक्टर छः फैक्टर है, ये ही CUT OFF को निर्धारण करेंगे और इसका CUT OFF एकदम हाई जाएगा। देखते हैं जब CUT OFF आएगा तो फिर कितना मैच करता है। तो फ्रेंड आई होप आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया है, तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों का CUT OFF कितना जा रहा है। धन्यवाद।